मेक माई ट्रेड्स में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब ठीक होंगे। एंड uh, चलिए स्टार्ट करते हैं। निफ्टी और banknifty की एनालिसिस मैं इस वीडियो में करने वाला हूँ। और डेली एनालिसिस नहीं है ये ये एक लंबे टाइम फ्रेम की एनालिसिस है। डेली एनालिसिस मैं आपके साथ थोड़ी देर में share करने वाला हूँ, ठीक है। तो बड़े टाइम फ्रेम की एनालिसिस करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट हम हमारे पास जो टाइम फ्रेम होना चाहिए, एक होता है मंथली टाइम फ्रेम जो सबसे इम्पोर्टेंट है। जितना ज़्यादा टाइम फ्रेम के लिए आप एनालिसिस कर रहे हो, लाइक एक साल के लिए अगर आप देखना चाहते हो कि आज से निफ्टी एक साल बाद कहाँ होगी, तो आप मंथली यूज़ कर सकते हो या वीकली यूज़ कर सकते हो, ठीक है। वीकली और मंथली जो होती है वो लंबे टाइम फ्रेम की एनालिसिस के लिए होती है। और जो थर्ड होगी हमारी daily time frame. Daily time frame हम यूज़ करते हैं लाइक एक वीक, दो वीक या वन मंथ तक के टाइम फ्रेम के लिए। तो इस वीडियो में हम तीनों टाइम फ्रेम को यूज़ करके देखने वाले हैं कि निफ्टी आगे क्या कर सकती है और निफ्टी अब तक क्या करती आ रही है, प्लस banknifty आगे क्या कर सकती है और अब तक क्या करती आ रही है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हमारे सामने निफ्टी का चार्ट है और इसको हम वन मंथ के टाइम फ्रेम से स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। लास्ट टाइम जब मैंने आपके सामने निफ्टी रखी थी लाइव सेशन में, तब निफ्टी ने एक बेरिश एनगल्फिंग पैटर्न बनाया था, एकदम टॉप पे, एकदम अपने रेजिस्टेंस पे बनाया था। तो यहाँ से इतना तो कंफर्म था कि वीकनेस आएगी, लेकिन कितनी आएगी ये किसी को नहीं पता रहता। यहाँ से रिवर्स आ चुका है, बट ये और फॉल कर सकता था। कोई गारंटी नहीं होती मार्केट में कि कितनी वीकनेस होगी, कितना फॉल आने वाला है, ठीक है। लेकिन इतना कंफर्म था एटलीस्ट एक से दो महीने का वीकनेस देखने को मिलेगा। ये मैंने लाइव सेशन में आप सबके साथ share किया था ऑलरेडी। उसके बाद हमारे पास एक और दो कैंडल रेड रही और तीसरी कैंडल भी रेड थी, फिर इसमें रिवर्सल आना चालू हुआ, ठीक है। अब हमें क्या देखने को मिल रहा है, ये एक बॉटम है और ये सेकंड बॉटम है। इन दोनों के हेल्प से हमें एक पैटर्न देखने को मिल रहा है। आपको पता होना चाहिए, एक पैटर्न होता है मॉर्निंग स्टार। मॉर्निंग स्टार जो तीन कैंडल का पैटर्न होता है, तीन कैंडल कुछ इस तरह से होती है, एक डाउन ट्रेंड के बाद एक candle, second candle and third candle. ये तीन कैंडल का पैटर्न होता है मॉर्निंग स्टार, जो हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। आप ये तीन कैंडल्स देख सकते हैं, वन टू एंड थ्री। ये होती है डोजी। डोजी का भी जब ब्रेकआउट आ चुका है तब भी हम एकदम पॉजिटिव मानते हैं। प्लस थ्री, थ्री स्टार जो कैंडल पैटर्न है जिसे हम मॉर्निंग स्टार कहते हैं, वो भी हमें ऑलरेडी देखने को मिल रहा है। तो निफ्टी यहाँ से तो पॉजिटिव ही रहेगी। निफ्टी में एक सपोर्ट है जो आ सकता है। सपोज़ अगर निफ्टी में फॉल भी आता है तो हमारे पास एक सपोर्ट लाइन भी है, ट्रेंड लाइन, यहाँ से पॉजिटिव होगा। और इसके अलावा अगर हम वीकली टाइम फ्रेम में निफ्टी को देखें देखिए ये है वन वीक का टाइम फ्रेम। वन वीक में भी आपको सेम वही देखने को मिलेगा। ये जो कैंडल है ये इनडिसाइसिव कैंडल है। आप दोनों साइड की जो विक हैं वो काफ़ी हद तक सिमिलर हैं, इनडिसाइसिव है, बहुत बड़ा इसमें डिसीजन, डिसीजन नहीं देखने को मिल रहा। इसलिए एक फॉल के बाद, एक डाउन ट्रेंड के बाद जब ये कैंडल बनी और इसका जब ब्रेकआउट आया तो ये हमारे पास एक पॉजिटिव साइन देखने को हमें मिल रहा था। पॉजिटिव साइन उस कैंडल ने दिया एंड वहाँ से निफ्टी तो पॉजिटिव है ही, लेकिन अब हमें ये भी देखना है कि जितने बार भी निफ्टी फॉल करेगी मैक्सिमम जो सपोर्ट होगा सत्रह चार सौ के आसपास होगा, सेवनटीन फोर हंड्रेड। फिर धीरे धीरे जितना टाइम आगे बढ़ेगा ये seventeen five hundred, six hundred ये चेंज होता रहता है, ठीक है। तो वीकली में भी हमारे पास सिर्फ इतना ही है। निफ्टी का जो ओवरऑल ट्रेंड हमें देखने को मिल रहा है that is positive up trend. हमें डाउ थ्योरी पता है, डाउ थ्योरी में क्या होता है, लोअर लोज, पहला लो एंड हायर लो, फिर एक आता है हायर लो, इसे हम अप ट्रेंड कहते हैं, ठीक है। अ-, अगर हमारे जो लोज होते हैं वो हर बारी पिछले बारी से ऊपर बनेगा तो उसे हम अप ट्रेंड कहते हैं, जो हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। एक लो बना था, इसके ऊपर दूसरा हायर लो, इसे हम कहेंगे। तो हायर लो का मतलब एक अप ट्रेंड में है निफ्टी। तो निफ्टी का ओवरऑल ट्रेंड है अप ट्रेंड। इसका बेनिफिट क्या होता है, देखिए अब ह-, हमारे पास निफ्टी अगर अप ट्रेंड में है भी तो हम कौन सा इसमें बाय करके तीन चार महीने तक होल्ड कर सकते हैं, ये तो हम नहीं कर सकते। लेकिन निफ्टी के जो स्टॉक हैं हम उनमें ये काम कर सकते हैं। सपोज़ निफ्टी अगर दोबारा से एक सपोर्ट पे आती है तो उसके स्टॉक भी काफ़ी हद तक फॉल करते हैं और सपोर्ट पे आते हैं। तो वही एक टाइम होता है जहाँ पर हमने किसी भी स्टॉक में एंट्री करनी होती है, ठीक है। तो अभी राइट टाइम जो किसी भी स्टॉक में एंट्री करने की होती है वो एक, एक तो वही है। स-, हर एक स्टॉक का अपना सपोर्ट लेवल होता है, अपना रेजिस्टेंस लेवल होता है, वो सब हमने एनालिसिस करनी होती है। प्लस निफ्टी को कंपेयर करना होता है साथ में कि अभी कोई सपोर्ट का, अभी सपोज़ कोई रेजिस्टेंस चल रहा है और वहाँ पर आप बाय करने की सोच रहे हैं किसी स्टॉक में, तो वो तो काफ़ी you know, काफ़ी टफ सिचुएशन हो सकती है आपके लिए, क्योंकि वहाँ से फॉल भी आता है। बट अगर सपोर्ट पे कोई स्टॉक है और वहाँ से आप बाय करने का प्लान करते हैं तो एकदम गोल्डन अपॉर्चुनिटी होती है। यहाँ से मैक्सिमम चांस होता है कि रैली आएगी वापस से, राइट। तो हमने वेट करना है निफ्टी के किसी भी सपोर्ट पे आने का। अभी ये सपोर्ट तो थोड़ा दूर लग रहा है, बट हम बीच-बीच में सपोर्ट चेक करते रहेंगे। देखिए एक ट्रेंड लाइन भी मैंने साथ में आपके साथ शेयर करी थी ये, और इस तरह से इसको मैंने एक्सटेंड किया। जब एक्सटेंड किया तो इसमें आपको एक तो ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। सबसे पहले तो ब्रेकआउट हुआ, पॉजिटिव हुआ और वीक हुआ। वीक होने के बाद ये होता है इस लेवल, इसको कहते हैं हम रीटेस्ट। जब इसमें रीटेस्ट आया तो उसके बाद ही इसमें रैली होनी, और रीटेस्ट का कंफर्म किसने किया, ये कैंडल। इस कैंडल का नाम है हैमर। तो कैंडल भी इम्पोर्टेंट है और पैटर्न क्या बन रहा है, क्या वहाँ पर सिचुएशन क्या बन रही है, ये सब इम्पोर्टेंट होता है। ये सब हमने देखना ही होता है मार्केट में। तो निफ्टी का जो ओवरऑल ट्रेंड हमें देखने को मिला, ये हमारा एक अप ट्रेंड है।
रिसेंट में क्या हो रहा है, एक बढ़िया सी पिन बार, इस कैंडल का नाम है पिन बार कैंडल, बढ़िया सी पिन बार कैंडल मिली है। अगर हमें इसके ऊपर पॉजिटिव दिखा तो अब ये नया एक हाई मारता हुआ पॉजिटिव जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से निफ्टी में एक सिर्फ और सिर्फ अप ट्रेंड है और जितने बार मैक्सिमम आप इस लेवल को अपने चार्ट पे लगा सकते हैं, ये वाली ट्रेंड लाइन जो भी जस्ट मैंने आपके साथ शेयर किया था, आप इस लेवल को देखिए एक बार, बॉटम चेक करते रहिए। एक यहाँ पर बॉटम है आपका जुलाई का 22 में और दूसरा बॉटम आपको देखने को मिलेगा मार्च 23 में। इन दो बॉटम को एक ट्रेंड लाइन में कन्वर्ट कीजिए, लेवल को एक्सटेंड कीजिए, चाहे वो 2023 हो, 24 हो, 25 हो, जब तक ये ट्रेंड लाइन ब्रेक डाउन नहीं होता निफ्टी वीक नहीं होने वाली तब तक, ठीक है। इस लेवल को हमने ध्यान में रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट। अभी हम banknifty को देखते हैं और जैसे कि मैंने आपको बताया स्टार्ट हमने क्या करना है, स्टार्ट हमने बड़े टाइम फ्रेम से करना है। हमेशा जब भी आपको एनालिसिस करनी होती है तो एक अप्रोच होनी चाहिए आपकी बड़े टाइम फ्रेम से छोटे टाइम फ्रेम में आने की। पहले मंथली, मंथली से आप वीकली पे आइए, वीकली से आप डेली पे आइए, और अगर आप Intraday Trader हैं फिर आपको 15 मिनट यूज़ करना चाहिए फाइनली, ठीक है। तो ये एक अप्रोच होनी चाहिए एनालिसिस करने की। तो इस तरह से आप टाइम फ्रेम चेंज करके अगर एनालिसिस करेंगे तो ट्रस्ट मी आपकी जो एफिशिएंसी होगी वो और ज़्यादा बढ़ेगी, ठीक है। banknifty को देखिए, आ, कल मैं लाइव भी गया था मेंबर्स के साथ, तो यही चीज़ मैंने banknifty में कल बताई कि आपको देखने को मिलेगा सपोर्ट। देखिए एक सपोर्ट ये था जो 2020 में ऑल टाइम लो जब banknifty ने दिया था हमें, ऑल टाइम लो तो नहीं कहूँगा लेकिन एक बड़ा फॉल जब banknifty ने हमें दिया था 2020 में कोरोना के टाइम पे, उसके बाद से ट्रेंड लाइन को जो एक ट्रेंड लाइन मार्केट हमें देता है, टेक्निकल लेवल्स हमें मार्केट देता है, उसके बाद कहीं पर भी एक अच्छा लेवल नहीं मिला। बट रिसेंटली 2022 के आसपास 2022 मिड में हमें एक अगेन सपोर्ट मिला है जो कि जून में मिला है। उन दोनों लेवल को अगर हम एक्सटेंड करें तो ये वीकली टाइम फ्रेम में ज़्यादा अच्छा दिखेगा हमें, मंथली में थोड़े आपके लेवल अप एंड डाउन हो जाते हैं। देखिए वीकली में देखिए ये एक सपोर्ट वन है और यहाँ पर सपोर्ट टू है, तो इस लेवल को आप अपनी banknifty में एक्सटेंड कीजिएगा। जब तक ये दो लेवल नहीं ब्रेक डाउन हो जाते banknifty ने वीक नहीं होना, ठीक है। ये जो ट्रेंड लाइन जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये जो ट्रेंड लाइन जा रही है, जब तक banknifty इसको नहीं तोड़ देती कोई चांस नहीं है banknifty की वीक होने के, ठीक है। तब तक banknifty hundred, hundred, hundred ten percent banknifty भी पॉजिटिव रहेगी। रिसेंट में अगर मैं इसके रेजिस्टेंस की भी बात करूं तो रेजिस्टेंस करंटली हमारे पास देखने को मिल रहा है मैक्सिमम अगर हाई अगर banknifty मारती तो 48,000 के आसपास, forty seven five hundred, forty eight thousand इस रेंज तक banknifty की रैली दे सकती है।
बट ऐसा नहीं है कि आज बोला तो कल आ जाएगा। फोर्टी फोर थाउजेंड है, चार हज़ार की रैली चाहिए तो कुछ टाइम तो लेगी banknifty भी, कुछ वीक का टाइम तो लेगी ही लेगी। जितना भी टाइम लगेगा, ये एक रेजिस्टेंस लेवल है जिसको आप भी ड्रॉ कर सकते हो अपने चार्ट पे, और इस लेवल का मतलब ये काफ़ी रिस्पेक्टेड लेवल है, इसको आप देख सकते हैं, ठीक है। रेजिस्टेंस और सपोर्ट हमने वीकली में तो देख लिया, अभी हम डेली टाइम फ्रेम में भी एक बारी banknifty देख लेते हैं, फिर डन करते हैं। देखिए रिसेंट में क्या हो रहा है, डेली टाइम फ्रेम मतलब छोटी एनालिसिस, मंथली टाइम फ्रेम मतलब बड़ा एनालिसिस, ठीक है, और वीकली टाइम फ्रेम मतलब उन दोनों के बीच के एनालिसिस, ठीक है। तो बड़े बड़े टाइम के एनालिसिस हमने देख ली, 2022 मार्च से लेकर 2023 अभी अपना मई चल रहा है। इतने बड़े टाइम फ्रेम की एनालिसिस हमने वीकली और मंथली में कर ली, तो अब डेली में क्या करना है, तो डेली में सबसे क्लोज का जो रेंज होता है उसकी एनालिसिस की जाती है। लाइक जो प्रीवियस हाई था आपको देखने को मिलेगा ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के ही आसपास, जुलाई जनवरी या फिर दिसंबर 2022 के आसपास जो हाई मारा गया था, उसके बाद से banknifty इसी लेवल के नीचे चल रही है, ठीक है। अभी जब लेवल के नीचे चल रही तो डाउन ट्रेंड में थी, अभी हमें थोड़ा अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है। अप ट्रेंड कैसे कंफर्म हम कर रहे हैं, देखिए हमने अप ट्रेंड कंफर्म किया, एक बॉटम, बॉटम टू, मतलब जो लोज है वो हायर बन रहे हैं, हायर लोज बन रहे हैं, प्लस जो ट्रेंड लाइन था ना इसी पे आके banknifty अभी वेट कर रही है, ठीक है। तो हमारे पास दो लेवल आते हैं banknifty के पॉजिटिव होने के और नेगेटिव होने के। पॉजिटिव की अगर मैं बात करूं तो forty four one hundred and fifty के आसपास से banknifty पॉजिटिव हो सकती है, और वीक साइड की अगर मैं बात करूं तो बस जब तक इस लेवल के नीचे नहीं गिरती, जब तक इस लेवल के नीचे हैं तब तक वीक ही हम इसे कंसिडर करेंगे। अब अगर banknifty को भी पॉजिटिव होना है तो इस लेवल को ब्रेक करना ही पड़ेगा। तो ये थी हमारी निफ्टी और banknifty की एनालिसिस। थोड़ी देर में आपको कल क्या करना है, मंडे के सेशन में हमें क्या करना है निफ्टी और निफ्टी में, तो वो मैं थोड़ी देर में आपके साथ share करने वाला हूँ। प्लस अगर आप चाहते हैं मैं डेली banknifty की भी एनालिसिस करूँ तो उसके लिए मैंने टारगेट सेट किया है 1000 सब्सक्राइबर का, तो प्लीज़ SUBSCRIBE तो कीजिए, अपने दोस्तों के साथ SHARE कीजिए। उसके बाद आपको banknifty की भी डेली एनालिसिस मिलने स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। चलिए सेशन एंड करते हैं। Thank you so much, bye bye, take care.